नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप देख रहे हैं omg Bihari. Bihar की खबरों के लिए omg Bihari सब्सक्राइब करें। बिहार वासियों के लिए बहुत बड़ा दिन है आज। दरभंगा में दरभंगा हवाई अड्डे से उड़ानें शुरू होने जा रही हैं। आज 8 नवंबर है। पहली उड़ानें तो Bengaluru से उड़ चुकी है, ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पे लैंड भी करेगी। दरभंगा में जो पहली फ्लाइट होगी, कमर्शियल फ्लाइट, जो दरभंगा पहुंचने वाली है। एक बड़ी खबर है बिहार वासियों के लिए कि दरभंगा से उड़ानें शुरू हो रही हैं। अभी Spicejet की 3 जोड़ी उड़ानें ही आएंगी और जाएंगी। दरभंगा से Bengaluru, Mumbai और Delhi बहुत नज़दीक हो गया है। 2 से 3 घंटों में आप इन जगहों पे जा सकते हैं और फिर वापस भी आ सकते हैं। यहाँ से आप कनेक्टिंग फ़्लाइट लेकर दुबई, जेदा, सऊदी के किसी भी कंट्री में जा सकते हैं, बैंकॉक जा सकते हैं और भी कई जगहों पे आप कनेक्टिंग फ़्लाइट लेकर निकल सकते हैं दरभंगा से। बड़ी खबर है Darbhanga airport की शुरुआत की और बिहार वासियों के लिए तीसरा एयरपोर्ट होगा। पटना गया के बाद दरभंगा हवाई अड्डा तीसरा हवाई अड्डा है जो सबसे बड़ा, सबसे लंबा रनवे भी है। पटना से भी बड़ा रनवे है Darbhanga airport में। सत्तावन साल बाद दरभंगा से दोबारा उड़ान शुरू हो रही है। उन्नीस तक यहाँ उड़ानें भी होती थी। कलकत्ता के लिए दरभंगा से उड़ानें होती थी। जी हाँ, आप समझ सकते हैं दरभंगा कितना आधुनिक रहा होगा। दरभंगा महाराज की तरफ से हवाई उड़ानें होती थी। हवाई अड्डे का निर्माण भी हुआ था जो अब वायुसेना के हवाले है, इसलिए दरभंगा से उड़ानें जल्दी शुरू हो गई। Muzaffarpur की हवाई अड्डे की शुरुआत नहीं हो पाई और Darbhanga airport जल्दी शुरू हो गया। अब कयास लगाए जा रहे हैं कि अब बारी है Muzaffarpur की। वैसे पैंसठ किलोमीटर के अंदर दूसरा एयरपोर्ट जल्द से शुरू होना मुश्किल होगा। वैसे Muzaffarpur से पटना और दरभंगा की दूरी लगभग 70 किलोमीटर, तो यहाँ उड़ानें शुरू होंगी कि नहीं होंगी ये एक अलग बात होगी, क्योंकि दोनों के बीच Muzaffarpur आता है। मझधार में है Muzaffarpur एयरपोर्ट, क्योंकि पटना से उड़ानें हो रही हैं, दरभंगा से भी उड़ानें शुरू हो गई। इतने कम दूरी पर चौथा हवाई अड्डा कैसे शुरू होगा? वैसे शुरुआत होगी तो उड़ान खाली भी नहीं जाएगी। हवाई यात्रा करने वालों की संख्या बिहार में बहुत बढ़ गई है। रेलवे टिकट नहीं मिलने के कारण भी कुछ लोग ज़्यादा पैसे देकर, यानी रेल टिकट से थोड़े ज़्यादा पैसे देकर हवाई यात्रा करते हैं। अभी लॉकडाउन में मजदूर वापस आए थे तो उसमें कई हवाई यात्रा करके आए थे और कंपनियों ने अपनी तरफ से टिकट देकर उन्हें वापस भी बुलाया। तो आप समझ सकते हैं हवाई यात्रा कितनी ज़्यादा होने लगी है। दूरियां घट गई है हवाई यात्रा हो जाने से। पटना अब Muzaffarpur से काफ़ी दूर नहीं है, 2 से 3 घंटे में आप पटना पहुंच सकते हैं, क्योंकि जेपी सेतु बन गया है, गांधी सेतु का भी निर्माण हो गया है, पीपा पुल भी चलता है, तो पटना अब पहले से ज़्यादा नज़दीक है। एक समय था पटना जाने में 8 घंटे भी लग सकते थे आपको। बड़ी खबर है दरभंगा और बिहार के वासियों के लिए, खुशखबरी का दिन है कि दरभंगा से उड़ानें शुरू हो रही हैं।
दरभंगा से आप दुबई जा सकते हैं, Mumbai और Delhi से आपको कनेक्टिंग फ़्लाइट मिलेगी। वैसे ही दुबई, सऊदी अरब से, जेद्दा से आप वापस भी आ सकते हैं। Mumbai या Delhi लैंड करेंगे और आप वापस दरभंगा की फ़्लाइट ले सकते हैं कनेक्टिंग। Delhi होकर आएंगे तो आपको ज़्यादा देर ठहरना पड़ेगा Delhi में, और Mumbai होकर आएंगे तो आप कम समय में दरभंगा पहुंच जाएंगे सऊदी अरब के किसी भी कंट्री से। कनेक्टिंग फ़्लाइट में जो टाइम गैप है वो कम है। आइए देखते हैं आज किस तरह से शुरुआत होती है, कैसा दिन रहता है Darbhanga airport के लिए। इसकी एक अलग रिपोर्ट दूंगा। तब तक अपना ख्याल रखें और अगली बुलेटिन का इंतज़ार करें। OMG सब्सक्राइब करें, OMG Bihari सब्सक्राइब करें। से फेसबुक पर देखते हो तो लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।